Hello and Welcome यह वीडियो जो है हमारा लास्ट वीडियो है इस शेप्टर का है चैनल स्लेक पात्रे हम पढ़ रहे हैं C4 साइकल का इसमें सूगर सिंसेजी हम पढ़ रहे हैं डार्क रेक सल में सूगर सिंसेजी कैसे होती है तो सेकेंड पात्वे हैं C4 पात्वे इसके बारे में पढ़ते हैं अब एप्लिकेशन फॉर दिसी फॉर पाथ में क्या है दा फॉर्स्ट प्रोड़क्ट ओफ सीर्टू फेक्सेशन इन इनका है जो प्रोड़क्ट होगा वो ओ डबल ए होगा यानि ऑगजलिक असेटिक असेटिक यह नाम है तो उसका रीजन यह देखो लिखा हुए सम प्लांट लेक रुबिस्को एंजाइम क्या काम करता है रुबिस्को एंजाइम तो वापर देखो यह वाली इंफर्मेशन मैं ने कल जाता ही थी आपको नेक्स पिछले वाली वीडियो में कि रुबिस्को एंजाइम ही यह इसा एंजाइम है जो एप आजओ ऊड़ेगा अगर यह रुबिस्कॉ एंजाइम ही नहीं आध है वाह पर तो कैसे ओंपर काम करता है C34C4 pathway और C3 pathway not possible वहां पर C34 pathway possible नहीं पाता है इसलिए वहां पर काम करता है C4 pathway क्यों से plant होते हैं जिन में C4 pathway होता है तो वह है मकमेज, sugar cane ठीक है इस ताइब से मैलेड्स होता है कुछ weeds होती है several weeds होती है जिसके अंदर C4 pathway काम करता है sugar synthesis में अब देखे हेट and select pathway यानि C4 pathway में कैसे काम होता है तो आप पढ़ते हैं अपर C4 pathway तो उसका सबसे पहली चीज़ में बता जता हूँ आपको कि इसमें primary जो CO2 acceptor होते है PEP देखो PEP का full form क्या है 3 carbon molecular ना यह 3 carbon तीन carbon इसमें और इसका full form है phosphoenol pyruvic acid PEP का full form phosphoenol pyruvic acid full form आ सकता है question 3 carbon compound है और एक enzyme काम करता है इसमें PEP carboxylase जैसे उसमें rubisco था ठीक है इसमें क्या है PEP carboxylase है यह enzyme काम करता है PEP 3 carbon को carbon oxides के साथ जोडने में और क्या बनता है OAA यानि की 4 carbon molecule बनता है जिसको हम बोलते है oxaloacetic acid अब देखो यहाँ पर क्या लिखाओ PEP 3 carbon molecule CO2 के साथ जैसे जुड़ा तो 3 carbon और 1 carbon 3 और 1 चार हो कौन सा एंजयम यहाँ पर काम किया यह लिखाओ PEP carboxylase एंजयम यहाँ पर वर्क करता है देखो फिर क्या है यह जो concept है जहां से सुनना दो चीज़ों होता है ठीक है मैं आपको बता दूँ कि यह कौन सी प्लेस है यहाँ पर C4 pathway काम कर रहे हैं तो मीजो फिल सेल्स होती है और बंडल शीत सेल मीजो फिल सेल एंड बंडल शीत सेल इन दो इसल्स के बीच में यह काम करता है मेजोफिल税ल एंड बंडल सिदसेल मेजोफिल税ल में हम की यह सुhältफ काम हो रहा है पर के साझीं जोएट हो रहा हिए और क्या बन रहा है 的 बढ़ते हैं बढ़किल OAA is reduced to malic acid यह जो है na, oAA यह जब reduced होता है क्या होता है reduced या तो reduced माल दो या और ज्यादा develop होता है या next जो इसका रूप होता है वो होता है malic acid यानि कि आप oxalo acetic acid को malic acid भी किया सकते हैं जब वो reduced हो जाता है यानि कि यह भी कितने carbon का है four carbon का carbon change नहीं हुआ एक तीन carbon यहां से एक carbon यहां से दोनों joint हुए कौन से enzyme की presence में PEP carboxylase enzyme में और दोनों joint होके OAA वाला compound बनाते हैं और reduced होके malic acid बनाते हैं जिसके पास again four carbon molecule होता है OAA is reduced to malic acid high energy molecule high energy electron of NADPH are used यहां पर NADPH को high energy molecule क्यों कहें थे क्योंकि NADPH एक अकेला NADPH तीन ATP बनाने के ताकत रखता है ठीक है NADPH तीन ATP बनाने के ताकत रखता है NADPH is the smallest energy molecule लेकिन उसके अगर तीन ATP को हम साथ में जोड़ दे तो इसका NADPH कह सकते हैं अब यहां पर वापस से malic dehydrogenase नाम का enzyme बढ़ कर रहा है क्यों कर रहा है उसका reason बात करते हैं यहां पर पूरी information आपको diagram में दे रखिए आपको diagram ख़र समझ में नहीं आ रहा होगा पर मैं जो बताऊंगा आप समझ में आ जाएगा यह है mesophyll cells यह जो line देख रही है यह mesophyll cells की इधर वाली cell है वो mesophyll cells और इधर वाली जो नीचे वाली cell दिख रही है इसको बलते है bundle sheath cell mesophyll cell and bundle sheath cell इन दोनों के बीच में reactions होई यहां पर OAA आया ठीक है OAA कहां से आया मैं आपको भी पता है PEP full form of PEP is phosphoenol pyromic acid is combined with the CO2 and then form OAA याने की oxaloacetic acid यह reduced होता है malic acid में जिसको हम force ही कहते हैं तो यह reduce होँ यहां पर NADPH का use हुआ है और NADPH का use होके वो किसमें convert हुआ OAA किसमें convert हुआ malic acid में 4 carbon यह भी 4 carbon यह भी यानि 4 carbon तक अपर पहुच चुके हैं carbon का use हो चुका है carbon dioxide का फिर यह malic acid जो है वो कहां जाता है bundle sheet cell जब तक malic acid नहीं बनेगा तब तक bundle sheet cell में यह acid नहीं जाए पर जैसे यह malic acid बनता है तो वो 4 carbon वाला malic acid bundle sheet में एंटर करता है from the through the plasmo desmala अब यह कौन से खानी नहीं नहीं पता रहे कमल सरां यानि कि दोनों cells को जोडने के लिए जो एक आप समझते हो कि जो बीच में channel है जो बीच में इसमें जो पार्ट दिख रहा है इस पार्ट को बोलते हैं प्लाज्मोडेज माटा इसी प्लाज्मोडेज माटा के through malic acid जो है ट्रांसफोर हो जाता है बंडल सी cell में आगी के इंफॉर्मिसन पढ़ते हैं malic acid is carboxylated to pyruvic acid ध्यान से देखें डी-carboxylate और carboxylate और carboxylate में carbon जूडता है और डी-carboxylate में carbon dioxide में से carbon निकल जाता है समझ रहो मैलिक acid जो है कितने carbon है malic acid अभी बता है 4 carbon यह देखो फोर कार्बन इदर आए तो bundle sheet cell में आ गए यहां प्लाज्मोडेज माटा था और यहां पर था आपका कौन सी मिजोफिल सेल मिजोफिल से हम आगए bundle sheet cell में malic acid जो है कितने carbon molecule है 4 carbon 4 carbon से अब यहां पर क्या होगा डी-carboxylation होगा है डी-carboxylation यानि कि चार carbon में से एक carbon निकलेगा तो जैसी यह divide होता है तो दो चीज निकली एक carbon dioxide निकली और एक pyruvic acid निकला 3-carbon value value का बोलते हैं pyruvic acid जो कि 3-carbon का है और एक carbon जो है carbon dioxide बनके entered in the Kelvin cycle अब तुम खुद सोचो entered in the Kelvin cycle यानि जो C3 cycle है यहां से operate हो जाएक यानि C4 जो plant होते हैं उसमें C3 pathway होता ही होता है ठीक है और जैसे C4 work कर रहा है तो जहां से CO2 निकली है तो C3 cycle कभी भी atmosphere से CO2 नहीं लेगी ठीक है जिन C4 plants में C4 cycle होती है वहाँ पर Kelvin cycle कभी भी atmosphere से CO2 नहीं लेगी वहां से उसको Kelvin cycle CO2 कहां से मिलेगी इस hedge and slack cycle से जिसका हम बोलते हैं क्या C4 cycle तो यह जो CO2 release होई है क्यों Kelvin cycle ले लेगी और सुगर बना देगी सुगर बनाने का काम सिप Kelvin cycle का C3 cycle का मैं बहले बता रहा हूँ है पहले पात्वे एक्जिस्ट करता है पर Kelvin cycle में काम करता है सुगर बनाने में पर hedge and slack यहां पर आगे filter लग जाता है जो CO2 इसको दे देता है और यहां से जो and pH plus back to the NADPH जो एलेक्ट्रों इलीज हुए हैं तो NADP जो प्लस है NADP plus क्या है कहां इसा तो यह है 2 ATP molycum और यह 3 ATP block यानि कि इसमें और भी इलेक्रोंस में आके 2 ATP जो है वो 3 ATP में convert हो जाएगा यानि NADP प्लस जो है वो NADPH बन जाएगा और पाइरुविक एसिट का क्या काम है देखो यहां पर पाइरुविक एसिट बना है और CO2 तो चलो यूज हो गई है तो 3-carbon molecule यहां बन गया है तो यह वापस से बेख हो जाता है यहां से बेख वापस चली जाती मिजोफिल सेल्स नहीं यानि बंडल चीछ सेल से वो प्लाज्मा डेस्मार्टा के थ्रू वापस कहां चली जाएगी मिजोफिल सेल्स कौन पाइरुवि acid is phosphoglycerate to form PEP ठीक है देखो पाइरुविक acid is phosphorylated to form PEP यानि कि पाइरुविक acid किस में convert हो जाता है PEP में पाइरुविक acid को transform कर दे जाता है वापस PEP में जैसा कि आपन वापस पढ़ते है मैंने आपको बताया था कि जहां पर PEP है PEP किस के साथ जूड़ता है CO2 के साथ तो PEP पी कहां साया तो यह सरकल है पूरी के साइकल है देखो यहां पर लास्ट में क्या बना CO2 जो है वो Kelvin साइकल पर चलेगी सुगर सिंतेस के लिए जो पाइरुविक acid बना वो फ़र्दर वापस कहां चला जाएगा बंडशी सेल से मिजोफिल सेल में और डारेक वो पाइरुविक acid वापस क्या बन जाएगा यहां पर यह पीप बन जाएगा मतला इसके आगे कहांनी अगर पड़े हैं पर सियोटू एड़ पीप तो यह ऐसा कहांनी हुई सियोटू आया पीप इसके साथ जूड़ा ओ एए बना ऑग्जलो एसेटिक एसेड फिर वो ट्रांस्फोर मेलिक एसेड में फिर वो आगे जाके रिड्यूज हुआ डिकर्बोक्सिलेशन हुआ तो फोर कार्बन में से एक का एक हाँ कई बन गया पाइरू झाल ओन भी लेक एड्य यहां से आया यहां से आया से पाइरू केसमा बना दिया पी यह इना इङसे अब गश्योग तक शेगल ऑर अपना सुगैसी का स्टीन हमारा काम होता है पूरा इस तरीके से c4 cycle exist करता है नेचल एक चोटा सा overview ले ले लगते हैं देखो यह आपर आपको दो सरकल दिख रहे हैं वन सरकल यहां पर वन सरकल यहां पर यह उपर वाली जो सेल है वह है मीजोफिल सेल और यह सेल वोल लगी हुए है दोने में कांट सेल म और मीजोफिल सेल में देखो क्या हो रहा है देखो यहां से CO2 एंटर कर लिए देखो उपर से बताता है यहां से CO2 एंटर कर लिए पहले से एक्जिस कर रहा था पीपी और CO2 दोनों जूड़े ओ डबल आ ओक्जेल और एसिटीक एसिड बने वह रिदूज हुए मैलिक एसि 3-carbon का और एक carbon जो CO2 था किसे हो गया Kelvin में Kelvin cycle कर लेगी sugar synthesis और जो pyruvate acid है again वह फिर कहां चला गया bundle cit cell से वापस कहां चला गया mesophyll cell और C3 acid जो था यानि कि जो pyruvate acid था उसको वापस convert कर गया PEP में अब आगे वापस CO2 आएगा यह से सलता गया यह six time repeat होगा तो ऐसे six carbon molecule यहां से release होगी है तो six time Kelvin cycle repeat होगी और six carbon का glucose बना देगा ठीके तो इस तरह के से हमारा है चंसलेक वाला लास्ट की कुछ factor ने फोटो सिंथेजिस को affect करते हैं लाइट टेंपरेचर वोटर और सी ओ टू कंसेंटरेशन अगर सी ओ ज्यादा होती है कम होती है ज्यादा होती तो भी अच्छा है कम होती है तो बुरा है वोटर पानी के चाहिए एस तू और अगर इस प्लिट नहीं हो प्लिट नहीं होती है जो टेंपरेचर पर काम करते हैं तो टेंपरेचर कम ज्यादा होए तो एडजाइम अपना वर्क बंद कर देते हैं यह डिस्ट्रोई हो जाते है वो लाइट फोटन लाइट ही नहीं रहीगी सनलाइट तो कैसे फोटर सिंथेज जाओगी क्योंकि करेंगे डाउट आता है तो आप मुझसे कमेंटर बॉक्स में क्वेशन पूच के आंसर ले लिए ओके बाए